नमस्कार, बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं JKLH Prime Time. आतंकवादियों की Jammu Kashmir पर बुरी नजर है, लेकिन आतंकवादियों के नापाक इरादों को सुरक्षा बलों और हमारे जवान नाकाम बना रहे हैं। नए साल में अब सुरक्षा बलों और सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरह से चौकस हैं। यही वजह है कि शोपियां इनकाउंटर में लश्कर का आतंकी मार गिराया गया है। शोपियां के छोटीगाम इलाके में हुई सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ में बड़ी कामयाबी मिली है। अब आतंकवादी और इनके सहयोगियों की Jammu Kashmir में खैर नहीं है। आज इसी पर हम चर्चा करेंगे। तो सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़ी सफलता मिली है और आतंकवादियों पर अब शिकंजा लगातार Jammu Kashmir में कसता जा रहा है, यानी आतंकवाद पर एक चोट है और आतंकी सिस्टम अब इससे पूरी तरह से Jammu Kashmir में टूट जाएगा और इसी पर चर्चा करेंगे। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं। बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन करा देता हूं, तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ बहुत खास शख्सियत फारूक रेंजू शाह जी हैं, जो कि चेयरमैन हैं Kashmir सोसाइटी इंटरनेशनल के और फॉर्मर ब्यूरोक्रेट हैं। इसके अलावा फारूक रेंजू शाह साहब Jammu Kashmir पर कई किताबों के राइटर हैं, मुसन्निफ हैं। बहुत इस्तकबाल है फारूक रेंजू शाह जी आपका News18 JKLH में। आ, मेरे साथ अजय भारती जी हैं जो एक्स एमएलसी हैं और बीजेपी स्पोक्स पर्सन हैं, जम्मू से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। एक और खास मेहमान ब्रिगेडियर धीमान साहब भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं, सिक्योरिटी से रिलेटेड हम आपसे तमाम चीजें जानने की कोशिश करेंगे और कुछ देर में कांग्रेस के लीडर भी इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ेंगे। सभी मेहमानों का बहुत स्वागत, बहुत इस्तकबाल है। मैं सबसे पहले ब्रिगेडियर धीमान आपसे ही शुरुआत करना चाहूंगा, क्योंकि नया साल है और हम देख रहे हैं कि नए साल में जिस तरह से शोपियां में इनकाउंटर हुआ है, यहां पर लश्कर का एक बड़ा आतंकी मारा गया, दिल्ली से एक हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकी को पकड़ा गया है और इसके अलावा हम देख रहे हैं कि राजनाथ सिंह का दौरा होता है साल खत्म होने से पहले, अमित शाह का दौरा होता है और फिर अब खबर आ रही है कि अमित शाह Jammu Kashmir के दौरे पर आने वाले हैं। यानी लगातार अब कोई चूक ना होने पाए, कोई कमी ना रहने पाए, आतंकवाद के खिलाफ अब दायरा एक तरह से ब्रिगेडियर धीमान जी सख्त किया जा रहा है।
देखिए, जहां तक ये जितने भी मेजर्स लिए जा रहे हैं इनका सवाल है, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये जैसे जैसे टेररिस्ट अपना स्ट्रैटेजी बदलते हैं उसी तरह से सिक्योरिटी फोर्सेस भी अपनी स्ट्रैटेजी बदलती हैं।
जी
अभी लेटेस्ट जो उन्होंने किया है इस समय, यहाँ पे दो तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट आती है कि ये इस वक्त वाला समय क्यों चुना गया है, क्योंकि इस समय जो जितना भी इनका इन्फिल्ट्रेशन रूट्स है, चाहे वो मच्छल सेक्टर से हो, चाहे तंगदार नस्ताचुन पास से हो, या फिर हाजीपीर पास से हो, वो सब स्नो स्नो से भरे हुए हैं, वो बिल्कुल बंद हैं और सिर्फ एक ही रास्ता खुला है जो राजौरी पुंछ मुगल रोड और साउथ Kashmir तराल तक जाता है।
बिल्कुल।
और यहाँ पे इस वक्त ये गतिविधियां क्यों हो रही हैं, इसके दो कारण हैं। एक तो कारण ये है, यहाँ से हमने दो फॉर्मेशन हटा के एलएसी पे भेजी थी चाइना अगेंस्ट, तो चाइना चाहता है किसी तरीके से उन फॉर्मेशन को यहाँ वापस भेजा जाए ताकि उसका जो प्रेशर है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे वो कम हो जाए।
हम्म
तो उसके लिए उसने पाकिस्तान से मिलकर के ये एक शुरू किया जो जनवरी 2023 में शुरू हुआ था। पहले ढांगरी के केस हुआ, फिर बट्टा दूरिया हुआ, फिर कांडी हुआ, फिर इसे बफलियाज का हुआ, फिर ये मुगल रोड का भी चलता है। और अभी दिसंबर के महीने में बहुत सारे इंसिडेंट शुरू हो गए।
हम्म
साउथ Kashmir जो ऑलमोस्ट चुप था, शोपियां में हुआ, कुलगांव में हुआ, पुलवामा में हुआ, बडगांव में हुआ, कुपवाड़ा में हुआ। ये सारे इतने सारे इंसिडेंट इसलिए आए क्योंकि पाकिस्तान में 8 फरवरी को इलेक्शन होने वाली है और उनको भी मालूम है कि यहाँ पे मोदी जी भी इलेक्शन के लिए जाने वाले हैं मार्च अप्रैल मई में किसी समय भी।
हम्म
तो वो चाहते हैं कि वो इस वक्त आतंकवादियों की गतिविधियां इतनी ज्यादा बढ़ाएं यहाँ पे ताकि मोदी जी जोश में आके कोई उड़ी या बालाकोट जैसी घटना करें तो वो अपनी डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूएंसी को नेशनल इलेक्शन बोले कि भारत भारत एक अग्रेसर है, भारत को अग्रेसर पेश करें और अपना उल्लू सीधा करें।
हम्म हम्म
तो पर, परंतु ऐसा करेंगे नहीं। और अभी जो कुछ कर रहे हैं, अभी आपने देखा पहले राजनाथ सिंह जी का दौरा हुआ राजौरी का, फिर अमित शाह जी का हुआ, फिर उन्होंने दिल्ली में एक हाई लेवल मीटिंग कल परसों ही खत्म करी है। ये सब चीजें इसलिए करी जा रही हैं कि इसके ऊपर काबू पाया जा चुका है।
बिल्कुल।
तो ये एक नई स्ट्रेटजी शिफ्ट है जो सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से हो रही है इसको रोकने के लिए।
हम्म हम्म हम्म
अब इसका राजनीतिकरण करना मेरे ख्याल में ठीक बात नहीं है, क्योंकि इस वक्त ऑपरेशन ऑन है और ये ऐसी जगह पे इस वक्त चल रहे हैं जो टेरेन, जो ऑल्टीट्यूड, जो दुर्गमता, वो टेररिस्ट को फेवर करती है और इसलिए सिक्योरिटी फोर्सेस को जो अपना काम करना है उसमें कोई दखल अंदाजी अंदाजी या कोई बयानबाजी या एक दूसरे के ऊपर उंगली उठाना का नहीं है। जब ये ऑपरेशन खत्म हो जाएगा, जो बिल्कुल खत्म होएगा after a few let's say weeks और मे बी डेज, वीक्स और मंथ्स, और ये पक्का पक्का इस पर काबू कर लिया जाएगा।
हम्म हम्म नहीं बिल्कुल, बहुत अच्छी बात ब्रिगेडियर धीमान जी आपने कही कि अब शिकंजा हर तरफ से कस रहा है। दिल्ली में हाई लेवल की मीटिंग हुई, अमित शाह फिर Jammu Kashmir के दौरे पर जाने वाले हैं, शोपियां में इनकाउंटर होता है, वहां पर बड़ी कामयाबी सिक्योरिटी फोर्सेस को मिलती है, दिल्ली से आतंकवादी पकड़ा जाते हैं, मतलब कुल मिलाकर अब दायरा एक तरह से तंग हो रहा है। मैं फारूक रंजू शाह जी आपके पास आना चाहूंगा। सर, Jammu Kashmir को आपने बहुत करीब से देखा है, Jammu Kashmir को पढ़ा है, Jammu Kashmir को आपने लिखा है।
आतंकवाद Jammu Kashmir के लिए एक बिदत है, आतंकवाद Jammu Kashmir के लिए बहुत बड़ा कहा जाए कि घिनौना खेल है आतंकवाद। लेकिन पिछले कुछ सालों में हम देख रहे हैं कि इस आतंकवाद में कमी आ रही है और अब सर नए साल से यह उम्मीद बंधी है कि अब नया साल इस आतंकवाद के खिलाफ एक तरह से इसका खात्मा होगा। पूरे तौर से 2024 में Jammu Kashmir से आतंकवाद का खात्मा हो जाएगा, हम ये उम्मीद करते हैं।
सही बात कही आपने। आप बड़ी क्लियर अंदाज में हम देख रहे हैं जो Kashmir में ये 2024 शुरू हुआ, 2024 में बड़े प्रोएक्टिव अंदाज में उन वायलेंट जो आइडियोलॉजीज को मानने वाले हैं उनका बाज़ाब्ता सफाया हो रहा है।
जी। हम्म। जी।
और मेरे ख्याल में we should appreciate the security apparatus for these continuous achievements जो ये इतने दिनों उनके पास आ गई। लेकिन ये भी यहाँ पे देखना है, जैसे आपने सही कहा, मैंने बहुत सारी किताबें लिखी है, बहुत सारे किताबों में मैंने इसका जिक्र किया है कि ये जो वायलेंट आइडियोलॉजी है इसको बढ़ावा देने वाले तो ये सही बात है, जैसे अभी ब्रिगेडियर साहब ने कहा जो पाकिस्तान की अपनी स्ट्रेटजी रही होगी और उनको तो वो पहले से ही 1947 से ही ये स्ट्रेटजी रही है कि हम Kashmir को एज अ फॉडर इस्तेमाल करें, Kashmir में आतंकवाद फैलाए, वो तो उनका एक हमेशा ये रहा है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये भी देखना है कि जो यहाँ सिस्टम बन गया है वो ऐसा बन गया है कि ये रीएमर्ज हो रहे हैं ऐसी आइडियोलॉजीज जो आइडियोलॉजीज लोगों ने रिजेक्ट की, जो मेजॉरिटी लोगों ने इनको, अगर आप देखेंगे हिजबुल मुजाहिदीन भी जो है एक अस्करी विंग है जमात इस्लामी की, जमात इस्लामी को बाज़ाब्ता बैन किया गया, लेकिन आप देखेंगे जो यहाँ के बहुत सारे मेजर पॉलिटिकल पार्टीज है और जो, जो जिनके पास इलेक्शन सिंबल है लड़ने के लिए, वो दोबारा उस आइडियोलॉजी को इसलिए जिंदा करना चाहते हैं ताकि वो इलेक्शन में इसको क्रिमिनल कार्ड के तौर पर खेले और Kashmir में मुसल, मुसलमान वोट इस्तेमाल करे।
हम्म। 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 भुना सके, बिल्कुल। हम्म।
और ये जो आ, मा, ये जो मारधाड़ हो रही है, आ, पुलिस आर्मी ऑफिसरों को मारा गया, और अगर आप देखेंगे उन आइडियोलॉजी के लोगों को मारा गया जो आइडियोलॉजी पहले से ही हमेशा यहाँ एक सूफी आइडियोलॉजी हुआ करती थी, उसको खत्म करने के लिए they were on the front lines.
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर 10 साल कोई ऑपरेट करता रहा, उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखे, सोपोर का ट्रैक ट्रैक रिकॉर्ड देखे, वो सोपोर ने जहां पे ख़त्म किया, गुनाह था अगर कोई वहाँ उस आइडियोलॉजी की बात करे जो गज़वतुल हिंद का सपोर्ट ना करती हो, जो गज़वतुल हिंद को कहते हैं कि ये गलत बात है।
हम्म जी
ये इस वक्त political parties as well as जो नई वायलेंट पार्टीज और with the support of Pakistan एक नया खेल खेलने जा रहे हैं और वो नया खेल बहुत ही घिनौना खेल लग रहा है। और ये सारे जो राजौरी में हुआ, पुंछ में हुआ और जो बाजाबता लग रहा है कि it is not as dead as it was ideologically, लोगों ने इसको रिजेक्ट किया है, लेकिन कौन सी ताकतें दोबारा इनको जिंदा कर रही है, क्या बात है?
हम्म
और इन इन इनके लिए इस आइडियोलॉजी के लिए सॉफ्ट अप्रोच क्यों है अभी तक उन पे जो आ, मैटर करते हैं Kashmir में?
हम्म नहीं, बहुत बहुत अच्छी बात आपने फारूक रंजू शाह जी कही है कि अब हर कोई अमन चाह रहा है और शायद यही वजह है कि अब तेजी से Jammu Kashmir में अमन फैल रहा है। अब लोग नहीं चाहते हैं कि खून खराबा हो, आतंकवाद हो, टारगेट किलिंग हो, लोग मारे जाएं, कोई नहीं चाहता है।
नो, कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता,
बिल्कुल अब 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 सभी चाहते हैं कि अब अमन होना चाहिए, डेवलपमेंट और तरक्की होनी चाहिए। मैं जी जी मैं मैं अजय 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 भारती जी आपके पास आ रहा हूं।
अमन अमन, सही बात।
अजय भारती जी, क्योंकि साल 2023 में हमने देखा कि बहुत सी आप कमियां कह लीजिए या ये कह लीजिए जिस पर ब्रिगेडियर धीमान ने भी रोशनी डाली कि आतंकवादी जो हैं, जो टेररिस्ट हैं, वो भी अपनी स्ट्रेटेजी बदलते रहते हैं। तो ऐसे में कई आतंकी हमले 2023 में हुए, खासतौर से Kashmir के अलावा जम्मू रीजन में भी हमने देखा। अब एक नई शुरुआत है, 2024 में शोपियां एनकाउंटर में एक आतंकी मारा गया, दिल्ली से एक आतंकी की गिरफ्तारी हुई है। तो ऐसे में 2024 में अब किसी गलती की गुंजाइश नहीं है। बहुत तफसील में फारूक रंजू शाह जी ने तमाम चीजें बताई हैं, धीमान जी ने तमाम चीजें बताई हैं कि आतंकी अपनी स्ट्रेटेजी बदल रहे हैं, इसी इसलिए हमें भी पूरी तरह से चौकस रहने की जरूरत है।
निश्चित रूप से अबू हुरैरा साहब, जैसे आपने कहा कि आतंकवादी अपनी स्ट्रेटजी बदलते हैं, लेकिन हमने ये देखा कि सरकार भी चौकस तो है ही है।
जी।
हाँ, इस लड़ाई में कहीं ना कहीं कई बार ऐसा नुकसान उठाना पड़ता है, वो बात बिल्कुल सही है। लेकिन मैं पहले आपके दर्शकों को यह तो बताना चाहूंगा कि ये जो दोनों आतंकवादी, चाहे वो शोपियां में मारा गया, छोटी गांव में मारा गया या दिल्ली से जो पकड़ा गया, ये कितने भयानक और किस कैटेगरी के थे, इनामी आतंकवादी थे और इनके ऊपर कितने हत्याएं थी।
हम्म
लेफ्टिनेंट उमर फयाज जैसे नौजवान को इन्होंने मारा था, इन्होंने सुनील भट्ट को इसी ने मारा था, इन्होंने बाहर से आए हुए लेबरर्स को मारा था। और जो जो दिल्ली में पकड़ा गया 26 जनवरी से पहले, तो उनकी भी जितना ट्रैक रिकॉर्ड है किलिंग का और आतंकवादी घटनाओं का बहुत लंबा है।
मैं दूसरी बात भी ये कहना चाहता हूं कि यहां पर लोग जो आम जनता है, चाहे वो Kashmir घाटी की हो चाहे जम्मू की हो, हमेशा अमन चाहती थी। लेकिन यहां पर जो पॉलिटिकल सेटअप और जो रूलिंग क्लास रहा है पीछे, उन्होंने कभी ऐसे डिसिसिव कदम नहीं उठाए, कभी वो लोगों के साथ खड़े होकर आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई नहीं लड़े। इस वजह से भी एक बड़ा दिक्कत आ रही थी। इसी वर्ष अगर आप 2023 की बात करेंगे, लगभग लगभग 40-45 लाख नौजवानों को स्पोर्ट्स एक्टिविटी और बाकी एक अच्छी कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज में इन्वॉल्व किया गया।
जी।
अट्ठाईस हजार स्कूलों तक सरकार पहुंची ताकि नौजवान ऐसी एक्टिविटीज में, जिसमें से पढ़ाई से लेकर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज से लेकर और बाकी कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाए। यानी एक तरफ जहां आप आतंकवाद के खिलाफ बहुत गहरी चोट पहुंचाते हैं, दूसरी तरफ जो कॉमन पीपल है, जो आम सिटीजन है, नौजवान है, उसको आप ऐसे अल्टरनेटिव्स दे रहे हैं ताकि वो अपनी जो क्षमताएं हैं, अपनी एबिलिटीज हैं, उनको एक्सप्रेस करें और स्टेट और देश के काम में लाएं, उसके उसके प्रोग्रेस में, पीस और डेवलपमेंट में उसके
नहीं, अपो, अपोजिशन कहता है कि चुनाव के वक्त अपोजिशन अपोजिशन नहीं, अपोजिशन तो बार बार ये इल्जाम लगाता है अजय भारती जी कि सरकार कहती कुछ है लेकिन जमीन पर वो दिखता नहीं है। आपने कहा कि हालात बेहतर हो गए लेकिन आतंकी हमले लगातार हो रहे हैं, जम्मू तक आतंक पहुंच चुका है।
हम जमीन की ही बात कह रहे हैं। नहीं, मैं क्या कह रहा हूं कि ये जो देखिए अपोजिशन का एक यहां पर गैर जिम्मेदाराना रवैया रहा है हमेशा। आप ये समझ लीजिए, जो तीन बार या चार बार चीफ मिनिस्टर रहे वो कहें कि Jammu Kashmir जहन्नुम में जाए, जो कहें कि स्टोन पेल्टर्स देश के लिए कर रहे थे स्टोन पेल्टिंग, जो ये गलत बयानी करें कि आपने हर घर के सामने सुरक्षा बल रखे हुए हैं, ऐसे गैर जिम्मेदाराना अपोजिशन के बारे में बात करना मुझे मतलब वो नहीं लगता। लेकिन अवाम से जो आम आदमी है, जो रंजू शाह साहब जैसे लोग, जैसे आम व्यक्ति जो देखता है, तो उनसे आप पूछेंगे तो वो देख रहे हैं चेंज करें। आपने नए साल की शुरुआत लाल चौक में देखनी चाहिए थी, किस प्रकार से आम आदमी निकलकर नए साल का स्वागत करता है, welcome करता है। तो ये ग्राउंड पर जो मैं ग्राउंड की ही बात कह रहा हूं, मैं अपोजिशन पार्टी की जो पॉलिटिकल नजरिए से वो चीजों को देखते हैं उसकी तरफ ध्यान न देकर मैं आम जनता की बात कह रहा हूं, चाहे वो किसी भी फील्ड में आप देखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर किसी भी तक। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, अगस्त महीने में यहां के एक Kashmir घाटी के एक नामी अखबार ने एक सर्वे छापा, 17 पैरामीटर्स पर उन्होंने सिक्योरिटी को कसा, तो लगभग हर पैरामीटर पर उन्होंने देखा, चाहे वो बंद काल की हड़ताल की उस पर हो, ग्रेनेड अटैक्स की बात हो, यह अगस्त महीने की चार तारीख को छपा हुआ है।
जी।
तो इसलिए सरकार एक्टिव है, सरकार प्रोएक्टिव है टेररिस्ट को खत्म करने के लिए और टेररिज्म को खत्म करने के लिए।
हम्म।
और जो नौजवान है, इस स्टेट का नौजवान है, यूटी का नौजवान है, चाहे वो Kashmir का हो, जम्मू का हो, उसको उसके लिए अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल कराने के लिए, ताकि वो अपनी क्षमताओं का, अपनी एबिलिटीज का भरपूर इस्तेमाल कर सके।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, मैं ब्रिगेडियर धीमान जी आपके पास आना चाहूंगा। एक चीज मैं धीमान जी और आपसे समझना चाह रहा हूं, क्योंकि जब इस तरह के ऑपरेशन होते हैं, इनकाउंटर्स होते हैं, तो कई बार हम देखते हैं कि बहुत से जो शहरी होते हैं, शहरी नागरिक या आम लोग होते हैं, उनका भी नुकसान हो जाता है जो बेगुनाह होते हैं। और इस पर पिछली बार जब राजनाथ सिंह ने दौरा किया था, जोर दिया था कि कोई बेगुनाह का नुकसान न होने पाए। दिल्ली में हाई लेवल के सिक्योरिटी की मीटिंग हुई, वहां पर भी अमित शाह ने यह कहा कि आम लोगों का दिल जीतना है, आम बेगुनाहों का नुकसान ना होने पाए। लेकिन क्या, क्योंकि जब इस तरह के ऑपरेशन होते हैं तो वहां पर एक दबाव सिक्योरिटी फोर्सेस पर भी रहता होगा।
देखिए, दबाव हंड्रेड परसेंट रहता है because security forces operate करती हैं under the constitution of India, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कहती है कि बेगुनाह आदमी को नहीं होना चाहिए, परंतु ये इस ऑपरेशन का नेचर इस तरफ है कि कोलैटरल डैमेज होना जरूरी है, वो होती ही होती है, वो अवॉइड नहीं कर सकते।
ji बिल्कुल जी। हम्म।
हम कहते हैं कि फोर्सेस जो हैं they are fighting with one hand tied behind, तो इसलिए हम हमेशा दबाव में रहते हैं।
हम्म।
परंतु अभी मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि Jammu Kashmir पुलिस, सेना, आर्मी, आरआर, दूसरी एजेंसी जो है बहुत सक्षम है एंड I am sure वो प्रोफेशनल तरीके से काम कर रही है, मुझे कुछ उनको सजेस्ट करने की जरूरत नहीं है। परंतु हाँ, मैं एक बात पर टिप्पणी जरूर करना चाहूंगा कि जब ये शुरू हुआ था जनवरी 2023 में, और मेरा कहना ये मानना ये है कि ये चाइना के बहस में पाकिस्तान ने शुरू किया था।
बिल्कुल। हम्म।
जब डांगरी में, राजौरी में डांगरी हुआ तो होम मंत्री जी का बयान आया था कि हम 18 सीआरपीएफ की कंपनियां और यहाँ पे लगा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैंने उस दिन भी बोला था, मैंने कहा देखिए हमको यहाँ इंसर्जेंसी फाइट करते हुए 40 साल हो गए हैं और एक्सपीरियंस कहता है कि बूट्स ऑन ग्राउंड ज्यादा डालेंगे, फोर्सेस को बढ़ाएंगे तो जो जनता है, जो नॉर्मल आम, आम शहरी है, उसकी इनकन्वीनियंस बढ़ेगी।
जी।
इसलिए अभी हमें भी ये स्ट्रैटेजी चेंज करनी है और स्टेट चेंज करके हमें बूट्स ऑन ग्राउंड यानी कि नफरी ज्यादा करने के बजाय अपनी इंटेलिजेंस अपरेटस को और स्ट्रॉन्ग करना है। अगर हमने इन्वेस्टमेंट करनी है तो हमारी इंटेलिजेंस तंत्र में करिए, ताकि हमें पता चले कि ओवरग्राउंड वर्कर्स, सिंपथाइजर्स, जो भी उनके स्लीपर सेल्स कौन है जिनकी वजह से वो लोग ऑपरेट कर पा रहे हैं यहाँ पे।
हम्म।
और इसका एक तरीका ये है कि रजौरी पुंछ का जो इलाका अगर आप कहते हैं तो यहाँ पे एक large number of ex serviceman available हैं।
जी।
वो जो भूतपूर्व सैनिक हैं वो वेल ट्रेन्ड हैं। उनके हमारे हमारे पहले एक भद्रवा के इलाके में तो किया था एक्सपेरिमेंट विलेज डिफेंस कमेटी का, विलेज डिफेंस ग्रुप का, उसी तरीके का एक्सपेरिमेंट यहाँ करे ताकि आपको प्रोटेक्शन भी मिले आम नागरिक को, एज वेल एज उनको तकलीफ भी ना हो और साथ में जो इंटेलिजेंस है वो भी उनको मिलती रहे।
हम्म।
और अगर ये आप कर लेंगे और अगर जितने भी ओवरग्राउंड वर्कर्स हैं या सिंपथाइजर्स हैं, जो हमने देखा इवन कांडी के केस में या भट्टा दुनिया केस में कि वो टेररिस्ट जो थे एक किसी के घर में तीन हफ्ते से रह के पूरी रेकी करके अटैक कर रहे थे।
हम्म।
वो अभी भी केस है। तो उस किस्म की चीज से ये वीडीसी बनाने से वो चीज निकल जाएगी और फोर्सेस का भी काम आसान हो जाएगा और इसमें नागरिक भागीदारी आएगी। मेरा ये बड़ा जोर, जोर से मानना है कि ये जो टेररिज्म की लड़ाई है ये सिर्फ खाली सरकार ने या सिक्योरिटी फोर्सेस ने नहीं लड़नी है, इसमें नागरिक भागीदारी भी है।
हम्म। नागरिक भागीदारी, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बहुत सही।
जो नॉर्मल एक आदमी का साइकोलॉजी होती है, कहीं अटैक हुआ, हाँ सुना पढ़ा देखा भूल गए।
हम्म।
देखिए कल ये अटैक आपके साथ भी हो सकता है। अगर आपको अपने आसपास आपको सतर्क रहना है, कोई आदमी किसी सस्पिशियस हालत में चलता मिले या कोई सस्पिशियस इवेंट हो तो उसको इमीडिएटली आपने आपके पास एक तंत्र होना चाहिए जो वो आदमी हमेशा इमीडिएटली उसको पुलिस को या आर्मी को जो नियरेस्ट उसके आसपास सिक्योरिटी फोर्स है उनको इन्फॉर्म करे ताकि उसके ऊपर इमीडिएटली कार्रवाई की जा सके।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये अपने शहरियों का भी कर्तव्य है कि वो भी इसमें भागीदारी लें, इसमें इसमें पार्टिसिपेशन करें और कोशिश करें कि आतंकवाद की लड़ाई जो है हम मिलकर करें ताकि हम सब लोग सेफ रहें, हम सब लोगों के लिए खुशहाली आए, हम सब लोग एक अच्छी अच्छा जीवन व्यतीत कर सकें।
हम्म। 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 हम्म बिल्कुल। नहीं, बहुत बहुत अच्छी बात ब्रिगेडियर धीमान जी, बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही कि इसमें नागरिक यानी जो आम शहरी हैं उन्हें भी आतंकवाद के खिलाफ खुलकर निकलकर सामने आना होगा। और जिस दिन श्रीनगर के लाल चौक पर Jammu Kashmir के और कश्मीरी अवाम आतंकवाद के खिलाफ नारेबाजी करने लगेंगे उस दिन आतंकवाद की छुट्टी हो जाएगी, आतंकवाद का काम तमाम हो जाएगा Jammu Kashmir से। मैं फारूक रेंजो शाह जी आपके पास आना चाहूंगा। फारूक रेंजो शाह जी, बड़ी अच्छी बात यहां पर ब्रिगेडियर धीमान जी ने कही है कि आतंकवाद के खिलाफ दायरा तंग हो रहा है, अब सिर्फ जरूरत इस बात की है कि Kashmir के लोग आतंकवाद के खिलाफ खुलकर निकलकर सामने आ जाएं।
आप सही कह रहे हैं और ब्रिगेडियर साहब ने बड़ा एनालिसिस किया।
जी।
जो एनालिसिस इस वक्त सब लोग जो Kashmir के मैच्योर लोग हैं, इंटेलेक्चुअल लोग हैं और मेजॉरिटी जिनकी हमेशा थी, जो बेचारे परेशान किए गए आ, उन नारों से जिन नारों ने 90 में इवन हिंदू को भी भगाया और Kashmir के मेजॉरिटी मुसलमानों को भी बेचारों को सप्रेस किया, उनका गला घोंट दिया।
हम्म।
और आज वो आइडियोलॉजी न सिर्फ यहां पे, ये बात गौर से सुने और ब्रिगेडियर साहब भी सुने और ये जो दूसरे पैनलिस्ट है वो गौर से सुने और ऑडियंस सारा सुने, इस वक्त एक राइजिंग हो रही है गिलगित और बल्तिस्तान में कि जनाब अगर Jammu Kashmir टेरिटरी का अकॉर्ड हो गया है इंडिया के साथ, इंडिया डोमिनेंस के साथ, एंड हम भी उस टेरिटोरियल मैप में एक हिस्सा है, तो we want to join India.
हम्म। हम्म।
वो सड़कों में निकल रहे हैं, बहुत जुलूस निकल रहे हैं गिलगित की सड़कों में, बल्तिस्तान की सड़कों में। और यहाँ के लोग भी, इंटेलेक्चुअल भी कह रहे हैं कि हमसे जुल्म हो गया, हमारा, हम तो यहाँ दरिया से ग्वादर तक, वतस्ता के साहिल से ताबे ग्वादर तक हम बाज़ाब्ता एक बहुत बड़ा पार्ट इंडिया के साथ ज्वाइन किया है।
हम्म।
और ये जिम्मेदारी है हिंदुस्तान गवर्नमेंट की भी कि वो गिलगित और बल्तिस्तान हमें लाके दे दे और आ, उन लोगों को भी जो सफर कर रहे हैं, ये जो नया उभर रहा है ये बेसिकली उसको सबोटाज करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि वो वहां पे डरे हुए हैं कि अगर ये इसमें दोनों तरफ से रिस्पॉन्स आया, कश्मीरियों ने भी रिस्पॉन्स दिया और गिलगित और बल्तिस्तान वाले तैयार बैठे हैं, तो आ, ये सारा जो शाहराह इब्राहिम पे भी आ, हम टेक ओवर कर लेंगे माशाअल्लाह।
हम्म। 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 जी जी जी। हम्म। हम्म। नहीं, बिल्कुल जाहिर सी बात है। मैं अजय भारती जी आपके पास आना चाहूंगा। जो बात यहां पर फारूक रंजू शाह जी कहते हैं कि सरकार पर एक बड़ी जिम्मेदारी यह भी है कि गिलगित बल्तिस्तान के जो लोग हैं उन्हें भी मिलाया जाए, पीओके पर भी अब नजर होनी चाहिए। आतंकवाद तो खत्म हो जाएगा, लेकिन उस पार जो हमारा अटूट हिस्सा है पाकिस्तान जिस पर कब्जा किए हुए है, अब उसको भी लाने की बारी है।
मुझे अबू हुरैरा साहब इस पर इस कम से कम भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर कोई ये नहीं कह सकते कि इसमें कोई डाइल्यूशन है या कोई कंफ्यूजन है। आपको याद होगा कि जब 5 और 6 अगस्त को पार्लियामेंट में जिस दिन एब्रोगेशन ऑफ 370 की बात चली थी, उस दिन गृह मंत्री अमित शाह जी ने इसको साफ कहा था और बहुत ही जोर देकर कहा है, और वो उसके आगे उसको बढ़ाया भी है कुछ स्टेप्स में।
जी।
लेकिन हम इसको भी अप्रिशिएट करेंगे, ये सारा काम इस प्रकार का है जिसको सरकार को उसकी टाइमिंग और उसके तरीके को इसको आ, कर कैसे डिसाइड करके वो करेंगे। लेकिन एक आश्वासन है कि होगा तो जरूर, क्योंकि Jammu Kashmir पूरा के पूरा Jammu Kashmir भारत का एक हिस्सा है, यहां की जनता इसकी एस्पिरेशंस ऐसी है।
हम्म।
हां, बहुत देर तक इसको इग्नोर किया गया, इसलिए उस पर काम नहीं हुआ। अब जब काम हुआ तो जिस तरह से पहले लोग समझते थे 370 कभी हटेगा नहीं टेम्परेरी होने के बाद भी, ऐसे ही उनको जब एक दिन पता चला कि हट गया, ऐसे ही एक दिन जब हम जाग जाएंगे तो पता चलेगा कि Jammu Kashmir जो पाकिस्तान द्वारा ऑक्यूपाइड Jammu Kashmir का हिस्सा है वो भारत के साथ मिल गया है।
हम्म।
हमको विश्वास रखना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ ही जो हमारी जिम्मेवारी है, हमको जो जो ऐसे वायलेंट
बिल्कुल नहीं, हम हम भी हम भी यही उम्मीद करते हैं कि अब सरकार की नजर Kashmir, Jammu Kashmir से हटकर अब जिस Kashmir पर पाकिस्तान ने कब्जा किया हुआ है, जो हमारा अटूट हिस्सा है पीओके, उस पर भी अब हमारी नजर होगी।
यहां से हटकर नहीं, यहां पर भी और वहां पर भी, दोनों जगह
बिल्कुल बिल्कुल। और जिस तरह से आतंकवाद पर अब चोट दी जा रही है, अब आतंकवाद इससे Jammu Kashmir में एक तरह से टूटेगा, Jammu Kashmir में आतंकवाद के खिलाफ एक तरह से दायरा तंग होगा।
जी, दोनों जगह।
सिर्फ जरूरत इसी बात की है जिस पर सभी पैनलिस्ट ने बहुत अच्छी बात कही, ब्रिगेडियर धीमान जी ने और फारूक रंजू शाह जी ने भी कहा कि अब Jammu Kashmir के अवाम को निकल कर आना होगा और आतंकवाद के खिलाफ खुलकर बोलना होगा, खुलकर इसके खिलाफ आवाज उठानी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया सभी मेहमानों का, फारूक रंजू शाह जी, अजय भारती जी और ब्रिगेडियर धीमान जी मेरे साथ जुड़ने के लिए।
तो चलिए JKLH Prime Time में आज फिलहाल इतना ही, कल फिर किसी बड़े इशू के साथ हाजिर होंगे। नमस्कार।